नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल अंजलि प्रिया में स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब तो अच्छे ही होंगे। तो चलिए मैं आज तिलौड़ी भूजने के जा रही हूँ तो आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ तिलौड़ी भूज के। तो तिलौड़ी भूजने के लिए मैंने देख सकते हैं, मैं तिलौड़ी है, मार्केट से मंगाई हूँ। देख सकते हैं, ये चिप्स है, आलू वाला। इसमें थोड़ा हल्का जीरा हुआ है, डलाया हुआ है। ये बीका जी का papad है। मैंने इसको बीच से फोल्ड कर दे रही हूँ, देख सकते हैं। उसके बाद दूसरा फोल्ड करूँगी। एक फोल्ड हुआ है, अब दूसरा फोल्ड करके इसको मैं तोड़ ले रही हूँ। देख सकते हैं आप, तोड़ ली हूँ। अब इसके लिए मैंने गैस ऑन करूँगी और उसमें कढ़ाई रख कर तेल अढ़ाई सौ ग्राम मैंने डाली हूँ। देख सकते हैं, हाई फ्लेम है, हाई फ्लेम पर भूजना है इसको। अब मेरा तेल गर्म हो चुका है, एक ठो मैंने तिलौड़ी डाल के देख ले रही हूँ, गर्म हो गया है। अब इसको मैं पलट के निकाल दूँगी, क्योंकि ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, नहीं तो जल जाएगा। इसको चलाते हुए भूनना है। इसको फ्लेम थोड़ा हम लो कर देंगे, क्योंकि हाई फ्लेम पर भूनने से तिलौड़ी जल जाती है, इसीलिए थोड़ा मैंने लो फ्लेम कर दी। देख रह सकते हैं आप, तिलौड़ी को चलाते हुए भून रही हूँ। इसको पलट पलट के भून ले रही हूँ, भुना चुका है। अब इसको मैं निकाल लूँगी। एक बार और डाल के भून ले रही हूँ, देख सकते हैं आप। इसको पलटते चलाते हुए इसको भूनना है कि जले नहीं। देखिए, एक बार इधर से और एक बार उधर से चला के भून लेना है दोनों तरफ से। अब मैं चिप्स डालूँगी, जो कि आलू का चिप्स है ही, इसको भी मैं भूनूँगी। देख सकते हैं आप, इसको भी चलाते हुए पलट पलट के बीच बीच में चलाकर और भूनना है। मेरा तिलौड़ी भुना चुका है, अब इसको भी मैं निकाल लूँगी।
अब मैं papad डालूँगी। इसको एक साइड से डालूँगी और दूसरे साइड से दो बार ही पलटना है, नहीं तो ये भी जल जाएगा papad. देखिए हो चुका है मेरा papad. इसको एक एक करके सारी papad को मैंने भून लूँगी। देख सकते हैं आप, मेरा तिलौड़ी देख सकते हैं आप, सारी तिलौड़ी भुना चुका है और देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।